क्या दिमाग को ट्रांसप्लांट करना मुमकिन है? मेडिकल साइंस में तरक्की के बावजूद दिमाग ट्रांसप्लांट करना अब तक मुमकिन क्यों नहीं हो सका? सन 1970 में अमरीकी न्यूरोसर्जन रॉबर्ट जे वाइट ने एक गैर मामूली ऑपरेशन किया था। अमेरिका की रियासत ओहायो के दारुल हुकूमत क्लीवलैंड के एक अस्पताल में वाइट ने पहली मर्तबा एक ऑपरेशन में बंदर का सर दूसरे बंदर के धड़ से जोड़ने का कामयाब ऑपरेशन किया था। ये ऑपरेशन 18 घंटे पर मुहीत था। जब इस बंदर ने आंखें खोली तो ये देख, सुन, सूंघ और यहाँ तक कि काट भी सकता था। इस खबर से दुनिया भर में खुशी की लहर दौड़ गई थी। हम ये कह सकते हैं कि ये दुनिया की पहली दिमाग या सर की पैवंदकारी थी जो कामयाबी से की गई थी। वाइट इंतहाई मजहबी शख्स थे और वो मेडिकल बायो एथिक्स पर दो पोप्स के मशीर भी रह चुके थे, इसलिए उन्होंने इस ऑपरेशन को बॉडी ट्रांसप्लांट करार दिया। इनका मानना था कि दिमाग में इंसान की रूह मौजूद होती है और इसे दूसरे जिस्म में मुंतकिल करना मुमकिन हो सकता है। ताहम ये कामयाबी थोड़े अरसे के लिए ही थी, क्योंकि ये बंदर सिर्फ चंद रोज़ ही ज़िंदा रह सका। वाइट ने इस हवाले से अपना काम जारी रखा और सैकड़ों तजर्बात किए और अपनी प्रैक्टिस के आखिरी दिनों तक वो बंदर पर किए गए इस तजर्बे को इंसान में दोहराने का ख्वाब देखते थे। वाइट का एक क्लाइंट जो माजूर था और बेहतर जिस्म का ख्वाहिशमंद था, वो भी ऐसे ही ट्रांसप्लांट का ख्वाहिशमंद था, लेकिन इसका ये ख्वाब कभी पूरा नहीं हो सका। वाइट वो अकेले डॉक्टर नहीं थे जिन्होंने इंसानी दिमाग का ट्रांसप्लांट करने की कोशिश की थी, लेकिन वो इस हवाले से सबसे ज़्यादा कामयाब ज़रूर थे। इनकी जानिब से मुतारिफ़ करवाए गए मुख्तलिफ सर्जिकल प्रोसीजर्स आज भी ज़िंदगियाँ बचाने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। ताहम इनके काम पर सख्त तनकीद भी हुई है। इसकी वजह यह है कि वाइट इस सनत की अलामत के तौर पर सामने आए थे जिसमें ज़िंदा जानवरों पर तजर्बात की गर्ज से ऑपरेशन किए जाते थे। शायद यही वजह थी कि इन्हें नोबल इनाम भी नहीं मिल सका। साइंस में होने वाली तरक्की के बावजूद हम ताहाल इंसानी दिमाग की पैवंदकारी करने में नाकाम हैं। इसकी वजह एक ऐसा मसला है और वो ये है कि अब तक कोई भी किसी इंसान की रीढ़ की हड्डी से कोई नया उज़्व जोड़ने में कामयाब नहीं हुआ। वाइट के तजर्बात में बंदर ऑपरेशन के बाद गर्दन से नीचे मुकम्मल तौर पर मफलूज हो जाते थे। यही वजह है कि उन्होंने अपने इंसानी क्लाइंट के तौर पर पहले से माजूर जिस्म वाले शख्स का इंतखाब किया था। इंसानी दिमाग को अक्सर अफराद की जानिब से कायनात की सबसे पेचीदा चीज़ करार दिया जाता है। दिमाग के ज़रिए करोड़ों कनेक्शंस कायम किए जाते हैं जिनसे इंसान के तमाम फंक्शंस को कंट्रोल किया जाता है।
कनेक्शंस के इस पूरे जाल को दोबारा इसी बारीकी और नफासत से जोड़ना ताहाल हमारी पहुंच में नहीं है। अगर हम ट्रांसप्लांट कर भी लें तो हमारी याददाश्त का क्या होगा? हमारे जज्बात और वो सब कुछ जो अब तक हम सीख चुके हैं, इसका क्या होगा? ये एक इंतहाई अहम सवाल है, क्योंकि हम इस बात पर रजामंद हैं कि दिमाग वो उज़्व है जिसमें हमारी शनाख्त छुपी है। क्योंकि इस वक्त मुकम्मल दिमाग को कामयाबी के साथ ट्रांसप्लांट करना मुमकिन नहीं है, तो शायद हमें अपनी तवक्कुआत पर नज़रसानी करते हुए इसकी ख़ुद को रीमॉडल करने की सलाहियत के बारे में मज़ीद सोचा जा सकता है। मुश्किल सूरत हाल में लचक का मुज़ाहरा करने से हम मुख्तलिफ़ चैलेंजेस को अबूर करने में कामयाब हो जाते हैं। हमारे दिमाग में भी ख़ुद को तब्दील करने की सलाहियत मौजूद होती है। दिमाग अपने न्यूरॉन्स में कनेक्शंस को तब्दील करके अपने आप में तब्दीली लाता है। इस सलाहियत को प्लास्टिसिटी कहा जाता है। इससे हमें ये मालूम होता है कि हम कैसे एक रियाजी की इक्वेशन हल करना सीखते हैं, किसी चीज़ का नाम याद करते हैं या ऐसी यादों को दिमाग से खारिज करते हैं जो हमारे लिए मुफीद नहीं होती। इससे हमें कुछ केसेस में दिमागी चोटों से सेहत याब होने में मदद मिलती है। ताहम दिमाग की प्लास्टिसिटी का एक दूसरा रुख भी है। ये पार्किंसंस और अल्जाइमर जैसी बीमारियों को छुपा सकती है और इन पर कई सालों या दहाइयों तक किसी का ध्यान नहीं जाता। यूं दिमाग बीमारी के बायस होने वाले नुकसान पर कंट्रोल नहीं कर पाता। हमें ये तो मालूम है कि न्यूरॉन्स कनेक्शन तब्दील करने की सलाहियत रखते हैं, लेकिन क्या ये दोबारा बन सकते हैं या नहीं? अक्सर अफराद इस बात का ये जवाब देते हैं कि हम वक्त के साथ असाबी खुलिये खो देते हैं और फिर इनका मुतबादल लाना मुमकिन नहीं होता। इस मौजू पर मुबाहिसे होते रहते हैं, लेकिन हमें अब ये मालूम हो चुका है कि ये दुरुस्त नहीं है और दरअसल ऐसा मुमकिन है। हमारे दिमाग में स्टेम सेल्स मौजूद होते हैं जो हर रोज़ नए न्यूरॉन्स बनाने का बायस बनते हैं। इस प्रोसेस को न्यूरोजेनेसिस कहा जाता है और इस हवाले से मालूम होने के बाद से न्यूरो साइंस के शोबे में इनकलाब बरपा हुआ। बदकिस्मती से ये सलाहियत किसी इंसानी दिमाग के मखसूस हिस्सों में पाई जाती है। इनमें से एक हिप्पोकैम्पस है जो सीखने और याद रखने के अमल में शामिल होता है। ताहम अच्छी खबर यह है कि नए न्यूरॉन्स की पैदावार ख़ुद भी बढ़ाई जा सकती है। वर्जिश और एंटीऑक्सीडेंट्स से भरपूर खाने पीने की अशिया खाने से इस प्रोसेस में बेहतरी आती है। हमें ये भी मालूम है कि मोटापा, बुढ़ापा और न्यूरो डीजनरेटिव बीमारियां इस अमल को सुस्त कर देती हैं। इसलिए इन न्यूरॉन्स की पैदावार को दोबारा से एक्टिवेट करने के लिए ताकि दिमाग इन्हें दोबारा जनरेट कर सके, अब साइंस का एक अहम मकसद बन चुका है।
ये वो अमल है जिसके ज़रिए हम ट्रांसप्लांट के ख्वाब की तामीर को पूरा कर सकते हैं और इस मर्तबा बेहतर नताइज और कामयाबियों की उम्मीद कर सकते हैं। इस हवाले से आइडिया बहुत बुनियादी है और ये है कि जब न्यूरॉन्स ख़त्म हो जाएं तो हम इनके मुतबादल के तौर पर दूसरे न्यूरॉन्स दाखिल कर दें। और ये जान कर शायद आपको हैरानी हो कि हम ये काम कई दहाइयों से कर रहे हैं। पार्किंसंस की बीमारी न्यूरॉन्स के ख़ात्मे का बायस होती है जो डोपामाइन पैदा करते हैं। इसके बगैर दिमाग में हलचल मच जाती है, जिससे दिमागी मोटर्स से मुतल्लिक मुख्तलिफ मसाइल पैदा हो जाते हैं। इस नुकसान को मरम्मत करने के लिए न्यूरॉन्स की ट्रांसप्लांट की गई, जो ये अहम न्यूरो ट्रांसमीटर की पैदावार का काम देते हैं। इसके नताइज लेबार्ट्री में जानवरों पर बेहतरीन थे और अक्सर मरीज़ों में भी इसके अच्छे नताइज देखने को मिले। ताहम ये सिर्फ तजर्बे की हद तक थे। इस अमल को क्लिनिकल प्रैक्टिस में लाने से पहले मुतअद्दिद मसाइल का हल ढूंढना भी ज़रूरी है। हमें न्यूरॉन्स के ऐसे ज़रिए की ज़रूरत है जिसे आसानी से इस्तेमाल किया जा सके। इस वक्त इसे जनीन के टिश्यू से निकाला जाता है और ज़ाहिर है कि इसकी मिकदार कुदरती तौर पर महदूद है। एक मरीज़ में ऐसे हज़ारों खुलियों की ज़रूरत होती है और अगर हम देखें कि कितने अफराद इन बीमारियों से मुतासर हुए हैं तो ये तादाद करोड़ों में है। इस ज़िमन में स्टेम सेल्स की सूरत में एक अच्छा ज़रिया दस्तयाब है। हमें ये उम्मीद रखनी है कि न्यूरॉन्स सेहतमंद रहें और अपने इर्द गिर्द मौजूद खुलियों से जुड़ें। जब तक हम इस मरहले तक पहुँचें, हमें ये भी दुआ करनी होगी कि दिमाग की न्यूरॉन्स बनाने की सलाहियत भी इतनी ही रहे। ताहम इस हवाले से हमें साइंस पर भरोसा करना होगा, क्योंकि वो भी हमारे दिमाग की तरह इंतहाई लचकदार है। आखिर में मैं आपको बताती हूँ कि ये तहरीर दी कॉन्वर्सेशन वेबसाइट पर शाया हुई थी और इसे क्रिएटिव कॉमन्स लाइसेंस के तहत दोबारा शाया किया गया है। अल्लाह हाफिज़।